पहला कि जो बेबिनियात तरीके से हमारे परिवार को परिशान किया गया है, उसका हम बदला लेंगे, और एक आदमी जो है, नाइट ड्रेस में थी, ये नाइटी में, ठीक है, हिटन कैमरा रखके मोवाइल से वो वीडियो बनाया है, ठीक है, और उसके बाद जो है, इससे कह पत्रकार खड़ा होता है, क्या, उसको तो खड़ा होने के तमीज नहीं थे, उसने ये कहा, ठीक है, कि इमान बेचने से बढ़िया है, कि बहन को बोलो जिस्म बेचने के लिए, तो वैसे पत्रकार को क्या करना चाहिए, आप बदाए, हमां आप से सवाल, अगर एक करोड़ पहार पे बिचल लेते हैं, इनको लोग इस तरह का बात बोला है, अपना यूटूब को प्रमोट करना चाहते हैं, अब हम लोगों आते हैं, कि जो सवाल खड़े हो रहे हैं, जो मतलब रिक्सा वाले सर भाईया है, उस पर हम लोग आते हैं, तो सबसे पहला सवाल है, कि उन पिर देवी से संबोधित क्यों किया जाता है, क्योंकि हिंदुस्तान में नारियों की तुलना देवी सिक्वी जाती है, और रही मेरी बेहन की बात, तो मेरी बेहन के साथ रच्छा किया जाए, आपका तेहं की साधी हो चुकी है, मैं तो वारल होके बहुत ही बिकार हो गया नमस्कार परणाम मैं हूँ सुमीत कुमार और हमारे साथ देखिए मीडिया के कई चैनल से लोग भी है और मैं आज पहुचा हूँ दीपक रिक्सा वाला आप सुनी रहोंगे नियूज मीडिया में पहले अपने ये आर्टिस्टिक जो इनका हुनर है उसके लिए फेमस हुए फिर ये डोनेशन का पूरा किरिया कलाब अब समझ रहे हैं मनिस कश्यप जी जो हमारे जाने माने बिहार के चेहते चेहरे हैं उनके नाम पर पूरी डोनेशन सुरू हुई उनके सपोर्ट से कहिए और उसके बाद पूरा ये विवाद जिस तरह से एक्स्पोज मीडिया कही क्या कैसा था क्योंकि मीडिया के नाम पे भी बहुत सारे सवाल अब उठने लगे हैं हमारे कमेंड बॉक्स में भी कई सारे सवाल आ रहे हैं कि आप लोग फंडिंग करवाने का एक नया धंदा सुरू कियों हो जहां से आपको कमीशन मिलती है या ऐसे कई तमाम सवाल हैं हम प तो यह पूरे विवाद आप सुनी रहें उसी को सिलसिला में हम बात करना है फंडिंग सुरू हुई कई तरह के विवाद है क्या लगता आपकी सबसे पहले हम यह जानना चाहेंगे कि मनीश कस्याप जी से मुलाकात कैसे हुई आपकी और क्या उन्होंने मतलब क्या आपने क कहा कि डोनेशन हमको चाहिए या उन्होंने अपने सदभाव से कहा कि नहीं आपको पैसे जरूरा था कैसे हुआ देखे सबसे पहले मिनिशेट इस बात से करेंगे कि यह शुरू से मिमिक्री करते हैं ठीक है और मिमिक्री करने का शौक इनको काफी लंबे समय से मजबूरी बस जो रिक्षा चलाते हैं यह सामने इसलिए नहीं आ रहे हैं इनका इतना लूज कर दिया लोगों ने खासकर कि मीडिया वाले ने यह डरते भी भागते फिर रहा है ठीक है भागने को जुरूरा रहे हैं बचारे कि मीडिया वाला क्या कर रहा है परिशान करके ठीक है हम कुछ भी नहीं कि हम सिर्फ जो है चोटा मोड़ा ट्यूशन पढ़ाएं पढ़ाएं के खुद से और यहां तक अपना जामिया से हम ग्रेजवेशन कर लिए अपना फॉस्ट ग्रेजवेशन सो कॉल ठीक है उसके बाद क्या हुआ कि हाल में कोरोना टाइम में जो ह लेगा है उसके बाद हो सकता है यह डायलोग बोलता है तो फिर इनका इक इंटर्वी हो गया उसके बाद वो चला फिर एक चोटा सा और आप ही कि तरह आए अरे रिक्षा वाले भाई साब दीपक जी आपका हम वह तरह से देखना चाहते हैं इंटर्वी दिलना चाहते हैं लिए इस तरह से चार-पांच वीडियो आया कहीं ना कहीं मनीश कस्याप जी देखें कि रिक्षा वाला होके यार मिमिक्री कर रहा है आर्टिस्ट है तो यह गुड़ गाए जैन्वीन परसन है वह आये और उसके बाद जो है इनका इंटर्वी लिए ठीक है उनका भाई सन जो भी उनकोट जो बी कहते हैं तो उनका विडिएए बहुत सारे लोग देखते हैं तो देखा तो एक लगा इंटरीडियों लेगें हम आपका इंटरीवी लेंगे यह यारे सब यह देखिए अकाउंट डीटेल्स हमने अपने भाई से यह कहा कि भाई आप अकाउंट डीटेल्स निकल वाई अपने बैंक में जाके इनका इकाउंट डीटेल्स इनों दिखाएंगे अब यह सब्सक्राइब तरीक है पचास एक एक सो इगारा सो पांच टोटल है दो लाग 11,000 अच्छा यह वाला यह वाला यह वाला यह वाला यह वाला यह वाला यह वालाइव लास्ट में आई आए तो इसका मतलब है कि किसी ने पैसा चुराया है किसी ने पैसा चुराया है तो आप रिक्षा वाले की मदद कीजिए ना वह 90,000,000 रुपया खोजने में अगर एक करोड इनके खाते में आया है क्राउट फंडिंग हुई है यह हम आपको करेंट डिटेल्स दे रहे हैं इसमें दो लाग के आस पास सम्थिंग कुछ पैसा है आप खोज की दिखाई आप मीडिया वाले हैं तो ऐसा नहीं है इनको एक क्रोड की फंडिंग नहीं आई है वो रिपोर्टर जाके उसके खिलाफ तो हम एफायर भी केसवेस भी करी करी चुके एक्सपोज मीडिया की बात नहीं देखिए चैनल का नाम मत लिए उसको बोला कि आए चाचा रिक्षा वालो को आए चाचा मुडेलाक्स मोना डालिंग नाटकी अंदाज में बाइए दिल से डालोग बोलता है उसका मखौल और मजाक मत उडाओ कार्टीस्ट का मजाक क्यों उडाना क्यों कोई भी उलाता है तो गलत बात है यह उसने का रिलाक्स म लूट लिया मिल जागा तो का कीजिएगा ठीक का करना चाहिए उसको तो इसका मतलब आप समाज भ्रांतियां फैला रहे हैं इसके प्रती आक्रोश खड़ा कर रहे हैं कल को मेरा रिक्षा चलाने के लिए जाता है रिक्षा वहां देखे कैमरा कीजिए उदर थोड़ा सा द पकेगा की नहीं पकेगा ठीक है इसको किसी को कोई मतलब नहीं है तो अगर आपको लगता है कि मेरा ये घर है तो आप जो है जाके आराम से इनफोर्मेशन निकल वाईए अगर मेरा घर ये रहता तो इस घर के बाहर जो बोड लगा हुआ है ठीक है तो इस बोड पे रहता नाम दीपक रिक्षावाला या रवा रिक्षावाला या शर्मा जी क्या उस पे लिखा हुआ है हम आपसे पूछ रहे हैं कोई डॉक्टर का यहां पर डॉक्टर साब जो है, मेरी माँ यहां काम करती थी, इनके यहां, रहने के लिए दिये हुए, आप लोग यहां पर बात उड़ाएंगे भाई, जिनका घर है, वो देखेंगे, दो मिनने में खाली करो, तुम लोग घर हती आ रहे हो, क्या नोटेंगी कर रहे हो, तो हम आपसे सवाल पूछेंगे, कि हम समाल लेके आपके यहां रहने के लिए आजए हैं, पुरा परिवार लेके, आज आप रहने देंगे अपने घर पे, नहीं रहने देंगे, आप चुप चाब अपना मूँ फेर करेंगे, ठीक है, उटके चलते बनेंगे, तो भाई आपसे रिक्वेस्ट है, कि आप इस तरह का घटिया पत्रिकारिता मत किजेंगे, दो कॉड़ी वाला इंसान आप क्यों बन रहे हैं, आप पढ़े लिखे, अगर अच्छे व्यक्ति हैं, तो आप अच्छी पत्रिकारित मेरा नाम रभी रंजन रहा है, और मैं काविल नियुद्सराइब, आप मेरी बहन को अभी कुछ गलत बुला कहिए, मेरा भाई को कुछ कहिए, मेरे बाप को रूलाइए, हम आपका भी कॉलर पकड़ लेंगे, आप कॉलर पकड़ लेंगे, नहीं, कॉलर पकड़ लेंगे, एक पर बूर कॉश्चन कंप्लीट करने दिजिए, सर। आप जो मीडिया में आ रहे हैं, बता रहे हैं कि दूसरे का घर है, इसका घर है, आप सुरू से बोले होते, कि हम गरीब घर से हैं, हमको घर मिला है रहने के लिए, और वहीं पर मेरा रिक्सा खड़ा होता है, तब तो आज यह सवाल करने वो भी नहीं आता, और हम भी नहीं आ क्योंकि यहां पर आम जो लोग है, जो आपके आस पास रहते हैं, उनको तो पता होगा, लेकिन मीडिया वाले वो तो आएंगे तो घर ही देखेंगे, यह थोड़ी, भाईया मेरे, एक मिनिट, आप थ्वास इतर आजाए, घर आप देखिएगा, उसके बाद आप पता की ज आप देखिएगा, पहले पूरा बात सुनिएगा, और एक जेंटलमेंट की तरह हम लोग बात कर रहें, कोई जरुड़त नेएगरेशी होने का, तो किसी ने सोचा भी ने था का आप इस लोकेशन में भाड़ा पर भी डाह सकते, पुड़ी बात सुनिएगा, आप किस यहां पर फ्री मेरी माँ हमने कहा है दो मिनट पहले, कि मेरी माँ यहां काम कर देती, उनको रहने के लिए दिया गया है, यह रेंट पर नहीं रह रह रहे है, हाँ, stick to your words, ठीक है, हाँ, तो यह यह भी तो कोई भी तो यही सोचे ना, अभी यह तो किसको पता नहीं ना, कि यह आपको यूही मिल या चलिए किसी काडन मस से, लोग तो कहेंगा, चलिए हम यह नहीं कहते कि आपका गड़े, लेकिन भाड़ा है, यह तो कॉमन सी बात है हम कहेंगे न, यह तो इसमें कोई जायस्ति नहीं है, आप कहेंगे, आप भाई, फैक जानने की कोशिस करेंगे एक बात कहा चलिए अच्छा है उन्होंने पैसा किस बेश पे मांगे क्या कहके आप मेरे को वीडियो दिखाए ना जिसमें मेरा भाई ये बोलाओ कि प्लीज आप मुझे पैसा दे एक वीडियो आप मेरे को दिखाए है को वीडियो है आपके पास आज हम लोगों को गलत सवा कर रहे हैं तो आप बोलने को फोन कर सकते थे जिसमें बोलिए कि हमको फंडिंग नहीं चाहिए एक मिनट आप मेरे को यह बताए कि कि किसी गरीव इनसान को आप पकड़िये जिसकी माली हालत बहुत खराब हो जूज रहो ठीक है रिक्षा चलाना रिक्षा चालक और उसका नहींच परिवार जो ओवरॉल है आप और उसको बोलि Companies को ममाला चाहिते हैं वुआ सबसे दुक को बढ़ा कर है यह बिहार मेरे भाई को सो जो है ना वह मिमिक्री रिक्षा वाला के नाम से जानता है लेकिन वह बात जग गया है, मिडिया आप किसको बात उछाल रही है, कि गरीब है, क्राउटफंटिंग हो रहा है, चोरी है, ठगी है, यह शर्माने चायए इस बात पे, कि घंपालिशनạnh आप आर्टिस्ट को आगे कहां कर रहे हैं, आप आर्टिस्ट के आर्टिस्ट करते है ना मिमिकरी उसको तो दफन कर रिया अब light में क्या आगया है सरसर सर्टिस्ट मेने पूरी बात सुनीगा आर्टिस्ट की इजित तब तक है जब तक बुंक क्राउड फंदिंग नहीं मांगता है बात समझेगा, ये मत कहिए, जब तक ये मिमिकरी आर्टिस्ट है, जब तक क्राट फंडिंग नहीं मांगने, तब तक बोट इजट है, सर, आपको हम कुछ दो रुपे मांग लेना, तो हम अच्छे नहीं रहेंगे, जब तक हम आपसे अच्छा भी आप कर रहे हैं, तब तक ह मुसीबत में हैं, किसी तरीके से साधी हो जाए, लोग ये नहीं कहें, बहुत धूमदाम से हो, पटाका, फुटे, या बहुत सारी शीजे हो, बड़ा बड़े ना, क्योंकि जो मदद किया है, सर, हो सकता है, उसका दस जड़ कभी उकाद नहीं हो, लेकिन क्या है, कि देता ह है, अगर उसको ये जानकारी होता है, जैसे बहुत का आया विडियो, कि धूमदाम से साधी हो हर किसी का होता है, तो वो भी तो कहेंगे नहीं हम तो कुछ और सोच के दिये थे, पचास रुपए दिये, कुछ और सोच के दिये, हमारा तो वो भी कंडिसन है खाने का, क्योंक तो उस पे लोगों को क्या कहता है, चाहिए, मीडिया को छोड़के, लोगों को फटम हो गया है, हम इस बात पर आते हैं, देखे इन्होंने यह जो है ना, सबसे पहले इस बात मीडिया में यह बात सामने आई, कि दहेज के लिए पैसा इखटा कर रहे है, ठीक है, यह एक मि सबसे पहले हैं, कि जो दहेज के लिए पैसा इखटा कर रहा है, ऐसा कुछ जो है, लोग यहां पर गेट पर आई, कि दहेज के लिए पैसा इखटा कर रहा है, ठीक है, नहीं मान सकता है, और दुसरी बात कि अगर कल को हम, अगर इन भाई की मदद करें, कि भाई यह गरीब है, हम इनको लिकाल के 10,000 रुपे, 5,000 रुपे दे दें, और हम कहें दें कि प्लीज भाई, यह गरीब इनसाने इस को हेलब करो, तो यहाँ पर मनीज का सिर्फ दोशी नहीं है, मनीज का सिप जह दों हें, वोसके बात कर दिया, इसकी हेल्प करो, ठीक है, तो भी यह गलत नहीं है, लोग इसको हेलब करें, ठीक है, और नहीं इस इनसान जो ए खुले आम बोला कि भाई हमको तुम पूरा डीटेल बताते हैं देखे हुआ यूँ कि मेरे भाई की शादी हम लोग परिवार से थोड़ा अलग हो गया थे पेटरनल होम और मैंटरनल होम दोनों से ठीक है तो इनकी शादी बहुत मुश्किल से होई नहीं रही थी तो किसी तरह से एक लड़की से शादी सेट हुई विकलांग थी शिवस डिसेबल अभी भी है तो उससे शादी हो गई ठीक है शादी हुई उसके बाद वो आए ठीक है हमको नहीं कहना चाहिए फोन यहां प्रेस के सा तो आप इनके साथ बच्चा भी था अब जब डीपली जा रहें थो हम आपको बताते हैं इनका फिजिकल रिलेशन भी काफी लॉग समय से शेट शोलों में साथी हुई छे साल हो गया ठीक है तो यह इनका फिजिकल रिलेशन भी नहीं था तो इन्हों यह अंदर से अंदर होते गए ठीक है यह चीज जानने का कोई कोशिस नहीं करता है सब जो इनका निगेटिव इमेज एक क्रियेट कर रहा है तो फिर वो लड़की साब साब बोली ठीक है कि हम जो है हम घर पे सरम से नहीं बता सकते है कि मेरा मरदाना रिक्षा चलाता है और यह अपने ससुराल हम जो अभी कभी नहीं जाते है हम ही जाते जाके पूछ लिजेगे अगर आपको जादा हैं चालना रिक्actly श्लाता है चलाता organised को फिर इनका जानवरोंके प्रति लिचे बढ़धिक है जरूरी है कि हमरे भिया हुआ है, बोल नहीं सकते हैं, बोल दिए कि कमारे हैं, ठीक है, इनके मन में कितना ठेस पहुचा, औरे किसी गल्फेंट छोड़ देती है ना, आज की रेट, चक्कू से निशान मनाने लगता है, रात रात बात गांजा पीता है, किसी गल्फेंट कि तुम मत बोलो कि हम तुमारा भी हुआ है, ठीक है, तो यह इसका नीजी जिन्दगी है, बोल दिया कि हां मेरा शादी नहीं हुआ है, वहां पे विमान सम्मान रखने की बात ही, उसको बोल दिया ना, ठीक हम बोल देंगे, कितना बड़ा कलेजा पत्तल लदाया है, यह मे पत्तिफाइ करें, थोड़ा समय कूझ है, रखने के ना, आप मतर सब्सकी हुआ है, आपसे ना बड़ा सेटिंग हाक, वहां सब्सक्शन बॉम्चा आप कानून की नजर में गलत होते हैं यह तो बेजारा खुद घुट रहा है यह तो आप बीवी के साथ रहे भी नहीं पाता है रिक्षा चलाता है वह गुत्तों को बिस्कुट खिलाता है अतना बताई कि बहन के लिए सवाल उठा रहे हैं उसका जवाब देजिए कि जो आपकी वहन है उनके लिए बोला गया था कि डेर लाग का कैमरा यूज करते हैं इस पर क्या मैं बहन के बारे में यह सवाल भी उठाता वो एक लड़की थी जो आई ती गेट पर चिला रहे थे कि दीपक شर्मा रिक्षा वाले की बहन के साधी 2 साल पहले लव मैरज हो चुकी है और देज के पैसा पहले एक मिनट 2 साल में दिखा देंगे आपको आप वीडियो देखिए पहले थीक है तो उसमें 2 साल पहले इसकी शादी हो चुकी है ठीक है, भाई, जब हो चुक्छी है, तो इसके husband को खड़ा करो ना, यार, proof के साथ बोलो ना, हर बात proof से बोलो, तुम पता है, तुम क्या करो, इसका साधी तुलवाद होगे तुम, साधी तुलवाद होगे, यह depression में चल जाएगी, यह suicide कर लेगी, अगर मेरा माबाप कोई heart attack कर जाएगा, तो क्या वो इस चीज की जिम्मेबार होगी, बिना तत्य के तुम कुछी बोलोगी, तुम कुछी बोलोगी, डेल लाक के कैमरा पे आते हैं, हम बता, एक बात बता, यह सिर्फ आप, आपसे पूछेंगे, आपसे भी पूछेंगे, एक पाइलेट जो है, जिसक को सपोर्ट करना चाहते है, ठीक है, तो आप क्या कहींगे, नहीं देंगे, तो अगर एक पाइलेट करोलो का जहाज उलाता है, यह एक ट्रेंड्रेवर ट्रेंड चलाता है, तो उसके बाप का नहीं है, और जिसके यहाँ यह काम करते थी, स्टूडियो 360, स्टूडियो 360 भी इसका नहीं है, अब भी डेमोक्रेटिक लाइब पे आप जाके देखिएगा, डेमोक्रेटिक लाइब पे हम जो उनका इंट्रवी भी आया है, आशीस गुपता जिनका स्टूडियो है, जिनका कैमरा है, वो आकर अपना बयान दिये हुए है, और आपको जाना है, तो आप पेपर चेकिए, देखिए सब कुछ, ये सारी चीजे गलत है, बेबुनियाद है, कुछ भी नहीं है, आप पता किजी आके, हाँ, लेकिन एक चीज़ कहेंगे, दो चीज कहेंगे, पहला कि जो बेबुनियाद तरीके से हमारे परिवार को परिशान किया गया है, उसका हम पाल का जवाब दे रहा है, सामने बात कर रहा है, अब हम कच्छा में रहेंगे, गमचीला पेट कर रहेंगे, तो आप कैमरा सुरू कर दीजेगा, तो हम को लीगल एक्शन लेना चाहिए कि नहीं, हम जा रहे है, महिला योग भी जाएंगे, और आईटी डिपार्टमेंट जाएंगे, और वहाँ पेम केस करेंगे उसके खिलाफ में, अच्छे लास्ट कोश्चन है, पूछी लिगे है, उनका सेलरी क्या है, हाँ, सेलरी, अच्छा आप ही, हाँ, तो बात है, कि इसका सेलरी 35,000 का है, ठीक है, तो 35,000 कोई दे रहा है, तो उसका कोई प्रूफ होगा आशिस गुपता का जो है, इंटर्वी आया है, उसमें पूछे कि इसका भाई कितना सेलरी है, हम आपसे पूछे, तो भाईया ने भी कहा कि नहीं, भाई, लोकल निउस चैनल है, तो ये जो है, आपको 10 से 12,000 रुपे सेलरी देगी, अगर कोई छोटा मोटा वीडियो एडि कमाते हैं, ठीक है, तो 35,000 वाला मामला पूरा गलत है, सरासर गलत है, 12,000, 13,000 छोटे-छोटे आप जैसे निउस चैनल में ये काम की है, ठीक है, तो ये भी बात जो है, बिल्कुल सरासर गलत है, समझे, और कोई सवाल है, तो पूछे हैं, चलिए उनकी सेलरी 12,000 है, जो 35,000 सर बोले, 50,000 सर बोले, पता ने उनका क्या सरवे है, हमको नहीं मालूम, ठीक है, बाइसा पढ़ रहे हैं, बोड़े, अच्छे बात कर रहे हैं, बड़ा अच्छा, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ, बिहार में, 12,000 कमाने वाली को अगर, जो बेटी है, अच्छे से कमानी उसमें चली कोई ने, उनको अगर साधी बिया करने के लिए, अगर पूरी देश की जनता फंडिंग कर रही है, तो सर कहना चाहूंगा आप से, कि बहुत लोग ऐसे हैं, जो पढ़ने के लिए नहीं होता है, तो ऐसे कितनों लोगों फंडिंग होना चाहिए, जनता का अक्र लोग ऐसे भी हैं, जो एक रुपया दान किये हैं, डोनेशन दियें, एक रुपया असी पैसा दियें, कोई दो हजार कोई अड़ाई सो ऐसे करके दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि हमालूम है, क्योंकि उसको पता ही नहीं कि इनका सालरी बाड़ो हो जार है, सच्चा ही बता है, उनका मेडिकल जो है, वो ट्रीटमेंट होना है, ठीक है, कभी दवा लाना है, कभी डॉक्टर्स दिखवाना है, लड़की है, उसका खुद का परसनल एक्सपेंस है, इन सारे चीजों को लेकर आपको क्या लगता है, कि कितना पैसे में इसका महीने का घर चल जाएगा, पाँच लोगों का परिवार, चो है, कितने में चल जाएगा, क्या 2,000 में चल जाएगा, 3,000 में चल जाएगा, नहीं चलेगा, ठीक है, इस वज़ा से मेरा भाई जो है, वो रिक्षा चलाता था, मेरी बहन 10-12,000 रुपे में काम करती थी, जामिया में जो हम पढ़ने से पह बंद हो गई है इसको फंडिंग मत कही है वह तुर सा ओड लग रहा है तो यहां पर सपोर्ट जो है पूरी तरसे बंद हो गया है कोई मलाल नहीं को दुख नहीं है दो लाग 14,000 के आसपास अभी आप देखें ना दो लाग 14,000 सफीसियंट है ठीक है और कहते हैं गरीब की शादी में गरीब की शादी में बाई कितना भी गरीब हो तुम दहेज दो अत्वा ना दो एक अलग मामला है लेकिन खर्च होता है दोस्त खर्च होता है हम आप लोग सब भी आईएगा देखिएगा और आप लोग आईएगा ना तो हमको लगता है आप लोग पैसा नहीं था हम गलत तरीके से फंडिंग करती है यह कुछ जूठे मीडिया कर्मी का असर है आपकी बात नहीं कर रहे हैं अगर आपने किया तो हम कोई गलट काम नहीं कर रहे हैं जिनको लगता है कि कब तरीक से फंडिंग करती है यह लेलो पैसा यार मेरी बंद तुमको तुमको चाहिए कि तुमको अगर आक्रोश है कि हम इसको क्यों डोनेशन दे दिया है तो आओ न भाई आप से ही बात करें गेट पर जिस दिन आ के चिलम-चिली कर रहे थे उसमें जो है एक लड़की थी ठीक है लड़की जो बोले कि भाई इसकी बहन के शादी दो सा जाएगा और लड़की से पूछेगा कि डू यू हैव एनी प्रूफ रिजिट प्रूफ कि भाई उसके बहन के शादी दो साल पहले हो गई है वो बोले कि हाँ प्रूफ है तो आप प्रूफ लेके मेरे पास आईएगा और अगर प्रूफ नहीं रहेगा उसके पास और यहा आज इसी के लिए तो हम लोग बदनाम है मीडिया पे इतनी सवाल क्यों उठ रही है यही रिजन तो है और वो लड़की जो थी वो लड़की बोले कि हमको गेट छडपना आता हम छडप जाएं क्या उसके बाद बोल रही है कि इसके बहन के शादी हो गई है दो साल पहले औ आप यहां से इंट्रिव्यू लेने के बाद जस्ट अभी उसके पास जाईए और उसको बोले उस लड़की को कि तुम प्रूफ दो जो तुम उसको बदनाम की हो ना ठीक है इससे इसका शादी चूट सकता है बहुत सारे निगेटिव इंपक्स हो सकते हैं तो हम आपसे यह करते हैं उम्मीद करते हैं कि आप जाए और विकास राज को कॉलर पकड़िए और उस लड़की का कॉलर पकड़िए और एक मोटा था अब टोपी लगा के ठीक है उस पर भी केस हुआ है उनलों से जाके पूचिए कि तुमारे पास प्रूफ है अगर प्रूफ है तो दो हम आपको लिश्ट दे देंगे ठीक है अब भाई उसका जूट मुट जाएगा चैनल चैनल चंपकेगा उसका हम केस कर चुके हैं ठीक है बात भी पास साथ लोगों पर केस की है भाई साथ जो हुई है आज बात हुई है मेरी सब इंस्पेक्टर से उन्हों को मिल गया केस मीडियारा है मेरा दिल कुछे वहीं देल कुछ नहीं बोल रहे ह MJ वहां पर के पास नहीं आएंगा हम ठ्छाना में नहीं जाएंगे जो सारे कद में स AU E 마지막 निए तरह में देखने की कोशिस की गही ही किने की मेरा काम है सवाल उठाना हम आपकी पक्ष है न हम तो उसका पक्ष लेंगे न मतलब उसकी पक्ष भी जानने कोशिस करेंगे आप जो बोल रहे हैं वह आपका पक्ष लिजिए मत पक्ष लिजिए मत कर रहा है कि विकास राज पे आप अरोप लगाए हैं विकास राज ने ऐसे किया यह आपका प्रक्ष है आपका तब तक वकील बन रहेते यह लुग एक निता था और वहाज उठाते रहते कि कुछ वह नहीं है सबसे पहली बाद और जिस तरह से आपको बोला गया है और उन्हें और उन्हें से सवाल करेंगी है ना और अपसे भी निवेदन करते हो जिस तर साथ आप बार बार कॉलर पकड़ेंगे यह करिंगे यह सब मत पड़ियो क्यों क्योंकि देख सकते हैं यही वो रिक्सा वाले हैं दीपक रिक्सा वाले जो की अपने मिमिक्री से काफी फेमस हुए और आज जा करके इस तरह से यह बदनामी के घेड़े में आ चुके हैं कि घर से निकलना इनको मुस्किल हो गया अच्छा लास्ट में आप कुछ बोलना चाहेंगे जी हम तो एक ही बात बोलना चाहेंगे कि मिमिक्री से मैं वाइरल हुआ तो जो सजा देना है वो मुझे दिया जाए ना कि मेरे परिवार वाले को और जो भी मेरा फंडिंग का पैसा है हिंदुस्तान का कोई भी व्यक्ति ले सकता है मुझे पैसा नहीं चाहिए मैं हर इंट सलीम याद रखो हिंदुस्तान एक ऐसा देश एयाने की रिती रिवाज परंपराओं का देश हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जहां नारियों की पूजा किया जाता है आपने एक सलोग भी सुना होगा यत्र पूर्जेते नार्स्ती तत्र रमन्ते देवता एयाने की जिस घर में नारियों की पूजा होती है वहां देवता का वास होता है लेकिन एक बात और है यहां जिस लड़की का नाम लिखा जाता है जैसे कुसुम देवी, रमा देवी, फलना देवी आखिर देवी से मोंधित क्यों किया जाता है क्योंकि हिंदुस्तान में नारियों की तुलना देवी सी की जाती है और रही मेरी बेहन की बात तो मेरी बेहन के साथ रच्छा किया जाए आप करते हैं कि साधी हो चुकी है मैं तो वारल होके बहुत ही बिकार हो गया मैं चाहता था कि मैं वारल मैं बहुत पहले दे चुका था, उसके बाद मेरा ईंटर्वु बिहार इन सोट्स, लाइब सिटी, नियु यातिन बिहार जारखन्ड हुति का था उसके बाद मैं रिक्षा चला रहा था तो मुझे फोन आया कि भारत एक नई संच, कोई गाड़िस आया थे, पल्लिवी जी नह करते उनको दिखाया उसके बाद मुझे पॉल आया सच तक मैं नहीं जानता था वाई मनिश कश्यप कॉन है सच तक कोई काजल नाम की लड़की आई मेरा एंटू लेक चली गई फिर नेक दिन कॉल आया कि आप यहां आ जाए बोरिंग दोड़ता हम बोले मैं हम तो भी स्कूल कर रहे हैं तो तो यहां आपर आपके साथ कुछ अस्वेशल होगा अब मुझी क्या मालूं कि नियुक्त को मुझे थे नहीं क्या है कौन मेडिया वाला क्या है पता दो अभी बढ़ार के घर डाए था उड़ को सबसे पहली तो आपको सबसे बात कि इन्होंने प्र औरèmes इन्होंने बुलाया और हमें अपने घर पर अमनतीत के और जो भी सबाल था उन्होंने खेसा वहेपने तरीके से कर tag दिया कि यहीं के खेर कजाएंगे को ही और अब कि फिक हुआ एक कि बहुंचोने anytime इस मीडी और घ्लाइक. कि पहले बहुत बढ़ा दिल बढ़ा करना है कि नहीं मदद करना मत किज़ें मेरे भाई ने कह दिया अगर निड़ी है माल लिए किसी को जरूरत है मेरा भाई का दिल बहुत बढ़ा है बता दिए पहले भी झालकीई